नमस्कार, कैसे हैं आप सबुंगरेशन गुप्त नवरात्रे में मा दुर्गा की पूजा को गुप्त रखा जाता है। इस सिर्फ पूजा का फल दोगुना मिलता है। गुप्त नवरात्रे के दोरान कुछ उपायों से मा दुर्गा को प्रसन किया जा सकता है। सुभा शाम दुर्गा चालीसा और दुर्गा शप्षति का पाट करें दोनों वक्त की पूजा में लॉंग और बताशे का भोग लगाए मा दुर्गा को सदैव लाल रंग का पुष भी चड़ाए मा दुर्गा के विशिष्ट मंद्र का सुभा शाम 108 बार जब करें गुप्त नवरात्रे में अपनी पूजा के बारे में किसी को ना बताए ऐसा करने से आपकी पूजा और ज़्यादा सफल होती है गुप्त नवरात्रे में 9 दिन तक क्या करना चाहिए और क्या नहीं आए जानते हैं गुप्त नवरात्री के दोरान मास, मदीरा, लहसूर और प्याज का बिल्कुल सेवन नहीं करना चाहिए। माद्व दुर्गा स्वयम एक नारी है, इसलिए नारी का सदैव सम्मान करना चाहिए। जो नारी का सम्मान करते हैं, माद्व दुर्गा उन पर अपनी कृपा परसाती है। नवरात्री के दिनों में घर में कलेश, दुएश या अपमान नहीं करना चाहिए। कहते हैं कि ऐसा करने से परकत नहीं होती है। नवरात्री में स्वच्चता का विशेश ख्याल रखना चाहिए। 9 दिनों तक सूर्योदे के साथ इस नान कर साफ वस्त धारन करने चाहिए। नवरात्री के दोरान काले रंग के वस्त नहीं धारन करने चाहिए और नाहीं चमडे की बेल्ट ये जूते पहनने चाहिए। नवरात्री के दोरान बाल, दाड़ी और नाखुन नहीं काटने चाहिए। नवरात्री के दरान बिस्तर पर नहीं बलकि जमीन पर सोना चाहिए घर पर आयक किसी महमान ये भिकारी का अपमान नहीं करना चाहिए और अपने मात पिता का सद्याव आदर करना चाहिए एसी और informative वीडियो को देखने के लिए वीडियो को लाइक करें, चानल को सब्सक्राइब करें, और शेयर करें, तैंक यू